सर लगातार ये यहाँ पे यहाँ पे आपको लगता है थर्ड एंट्रेंट की कोई जगह होगी?
वो आती है, हर जगह आई थी, उत्तर प्रदेश में आई, पिट करके गई आम आदमी पार्टी। उत्तराखंड में जमानतें जब्त हो गई पैंतीस सीटों पर, अड़सठ सीटों पर उनके जमानत जब्त हो गई पैंतीस सीटों में out of third forty nine Goa में। अभी सिक्सटी सेवन सीट्स पर लड़ी है वो हिमाचल में, सब पर जमानत जब्त होगी और यही हाल उनका गुजरात में भी होगा।
सर वो लगातार प्रहार करते हैं, वो कहते हैं कि चुनाव आयोग के साथ मिली भगत करके एमसीडी के चुनाव उस समय रखे, वो छोटी सी पार्टी है, उनके रिसोर्सेज डिवाइड हो जाएँगे।
ऐसा है कि ये नहीं होता कि चित भी तुम्हारी पट भी तुम्हारी। जब हम चुनाव नहीं करा रहे थे तो आपने कहा भाग गए, जब हम डीलिमिटेशन कर रहे थे तो बोले देर कर रहे हो, अब जब हम चुनाव करा रहे हैं तो बोल रहे हो कि चुनाव क्यों करा रहे हो। ऐसा नहीं होता है। चुनाव चुनाव आयोग कराता है, समय पर कराता है। डिलिमिटेशन हो गया तो चुनाव कराना था तो करा दिया उसने।
सर जिस तरह की वारदात एक के बाद जो सत्येंद्र जैन को लेकर खुलासे आ रहे हैं वो शॉकिंग ही नहीं, बहुत कहते हैं बहुत ही अपॉलिंग है जिस तरह के खुलासे आ रहे हैं।
नहीं, शॉकिंग तो है ही, लेकिन ये आम आदमी पार्टी का चेहरा, चाल चरित्र चेहरा, इसको बताता है कि किस तरीके की स्थिति है। वो तो छोड़िए, वो तो सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया, वो क्या कर रहे हैं और किस तरीके से उनके डबल चेहरे हैं। इन्हीं को पद्मश्री देने की रिकमेंडेशन थी ना केजरीवाल साहब की। तो ऐसी जो रिकमेंडेशन करने वालों के हाथ में अगर सत्ता आए तो क्या करेंगे भगवान भरोसे। लेकिन जो सिसोदिया ने कहा, मनीष सिसोदिया ने जो कहा कि शर्म आनी चाहिए कि उसकी बीमारी का हम मजाक उड़ा रहे हैं, और शब्द इस्तेमाल किया शर्म आनी चाहिए। शर्म तो उन्हें आनी चाहिए कि उन्होंने एक थेरेपिस्ट के नाम पर रेपिस्ट से मसाज करवाते हुए फोटो को लोगों के सामने गुमराह करने की कोशिश की है। तो ऐसे लोग जो आकंठ भ्रष्टाचार में डूबे हुए हों, क्या सत्येंद्र जैन ने बेल की अपील नहीं लगाई? क्यों नहीं मिल रही है बेल? क्या दिक्कत है? क्या लॉयर्स कम कम पड़ रहे हैं? ऐसा नहीं है। बात यह है कि वो जिस काम में फंसे हैं वो बेल उनको मिल नहीं रही है। तो ये प्रूव हो रहा है कि वह गुनाहगार हैं, उन्होंने गुनाह किया है, इसलिए जेल में पड़े हुए हैं। और फिर इस तरीके से रेपिस्ट से जो कार्य करवा रहे हैं, नाश्ता जो वो ले रहे हैं, ये बताता है कि नियमों को किस तरीके से वो धज्जियां उड़ा रहे हैं।